अब ओडिस्सा में अंडियारेफ स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट दमकल विभाग सब मिलकर रहत और बचाओ का काम चला रहे हैं रास्तों को क्लियर किया जा रहे हैं कि बड़े बड़े पेड गिर गए हैं यूदस तर्प रहात और बचाओं का काम इसलिए भी जरूरी है ताकि रिलीफ वर्क हो सके, गाड़ियां एक जगह से दूसरे का जा सके, सरकार का आदेश है कि जल्द से जल्द हालत को सामानने किया जाए. चक्रबादी तुफान दाना के करण वह पर पहुच जाए और मोके पहुच चुका है इंडियारेफ के टीम और रस्ते पर जितने भी पेर गिरे हुए थे उनको काट कर क्लियर करने के जो काम है, वो काम इंडियारेफ के तरफ से जारी है. और दाना तुफान का असर सिर्फ ओडिस्सा बंगाल पर नहीं है, बलकि साथ राज्यों पर हैं. आंदर प्रदेश, तमिल नाडू, बिहार, चारकन और 36 गड़ में भी अलर्ट जारी किया गया है. इन सभी राज्यों में प्रशासन भी अलर्ट मोट पर है. तेज जवाओ के साथ कई इलाकों में बारिश की चितावनी दी गई है. और मैप की जरी आप समझ सकते हैं कि बंगाल की खाड़ी से उठाओ ये तूफान, दाना किस तरह से धीरे-धीरे, उत्तर पश्चिम की और बढ़ता हुआ जा रहा है. और बंगाल और साथी उडिस्सा के बाद दक्षिन धामरा पर जैसे की देखा जा रहा है, कई सारे पेर यहाँ पर गिर गया है, यह गाओ है दक्षिन धामरा और यहाँ पर जैसे की देखा जा रहा है, एक बड़ी सी पेर यहाँ पर गिरा हुआ है, सिर्फ यही पेर नहीं, इसके साथ-साथ कई सारे इसी इलाके मे और भी पेर गिरा है जैसे कि ये बड़ा पेर जैसे गिरा है तो इसका गिरने के वज़े से यहाँ पर एक कच्चा घर था कच्चा मकान वह भी तूट गया है हाला कि इस घर पे कोई था नहीं इस घर पे कोई रहता नहीं था इसलिए एक्सिडेंट से बज़ गया लेकिन इस